गर के सामने शीष्टम का पेड़ था मैंने सुचा यार पशीने सुखा लूँ उसके निच्चे खड़ा हो गया बड़ी काम की बात है बेटा पीछे खड़ा हो गया बाइस पेड़ के निच्चे इतनी जैर में उपर खिड़की खुली और जो आदमी था ना उसने खिड़की मैं बड़ी मैं अदमी कोई जान ना को पिशान और इसने क्यों कर पता लगया मनें प्यास मीं लग रही होगी घणा पड़ी आदमी खड़ा रहा हमें पांच मिन्ट होगी साथ होगी दस मिनट होगी आया ना मन नहीं फैसला बदल दिया आचा गठी आदमी है ना यह पैना तो मैं क्यों खड़ा कर दिया अपने घराद हो जाता खड़ा खड़ा बीतर बीतर उसने हाथ में जग ले रहा करता बाई साब माप करना मैंने सोचा पाणी के प्याओंगा मैं शिकंजी बनाना लग गया था इसलिए मैं आपके लिए शिकंजी ले आओ मेरे भी चार फिर बदल गे यार आदमी तो अच्छा है मैं गल्द सोचू था उसने के लास में शिकंजी डाल दी जैसे मूग अलाई उसमें मिठा तो थाए नहीं मैंने सोचा यार आचा बेवकूप आदमी है इतनी देर तक हमारी बाई साम मनें सोचा कदे सूगर सागारो बताओ कितनी चीनी मिलाओं मैं फिर शोचन लागया आदमी तो अच्छा है हमारी सोच इतनी जल्दी जल्दी बदलती है कि हम अगले को समय भी नहीं देते कि वह अच्छा है या बुरा है